में आपका स्वाकत है आपके साथ मैं हुरीना कौर अब आज हम लॉइडा के सेक्टर 81 से 90 को सभी पहलू पर रिव्यू करेंगे यहाँ पर ज्यादा तर लाइन इंडस्ट्रिल यूज के लिए है कुछी एरियास में आपको प्लॉट्स मिल जाएंगे इसके अलावा यहाँ प नॉइडा एक इंडस्ट्रिल टाउंशिप के तौर पे प्लान किया गया था इसी प्लान के चलते नॉइडा के सेक्टर्स रेजिदेंशल, कमर्शल, इंस्टिशनल, ग्रीन बेल्ट, वेर हाउसिंग जैसे मिक्स एरियास में क्लासिफाइड है आज के हमारे रेव्यू के लिए चुने हुए सेक्टर्स में से 81, 83, 84, 85, 87, 89 और 90 इंडस्ट्रिल सेक्टर्स हैं सेक्टर 82 रेजिदेंशल है, सेक्टर 86 में रेजिदेंशल एरिया के अलावा दो गाउं शामिल हैं और काफी लांड पार्सल ग्रीन बेल्स हैं सेक्टर 88 में होल सेल और वेर हाउसिस हैं इन सेक्टर्स में कुछ गाउं भी पढ़ते हैं, हमारा खास पोकस रेजिदेंशल सेक्टर 82 पर रहेगा जहां से हम आपको सभी सोशल इंफ्रस्ट्रक्चर के बारे में जानकारी देंगे सेक्टर 82 में ज्याद तर मल्टी स्टोरी डपार्टमेंट्स और सेक्टर 86 में रेजिदेंशल प्लॉट्स मिलेंगे ये दोनों ही सेक्टर्स मिडल इंकम ग्रुप को केटर करते हैं Noida, Great Noida Expressway और दादरी में रोड इंसेक्टर्स की मेजर अप्रोच रोड्स हैं इसके अलावा कई आर्टीरियल रोड जैसे की जीतराम कॉलनी रोड, कैनल लेंक रोड, संपर्क मार्ग इंसेक्टर्स से होकर गुजरती हैं Noida, Great Noida Expressway और Noida, Great Noida Link Road इंसेक्टर्स को Great Noida, Delhi और गाजियाबाद से अच्छी कनेक्टिबिटी देता है सेक्टर 81 और सेक्टर 83 का एक्वा लाइन पर अपना मेट्रो स्टेशन है साथ किलोमीटर के रेडियस में दो और मेट्रो स्टेशन हैं NSEZ और Noida सेक्टर 137 मेट्रो स्टेशन इन मेट्रो स्टेशन से ए रिक्षाज और साइकल रिक्षाज मिल जाते हैं दूसरे सेक्टर में जाने के लिए हजरत निजामुदीन रेइलवे स्टेशन 20 किलोमीटर न्यू डेली रेइलवे स्टेशन 27 किलोमीटर और इंदरा गांधी इंटरनाशनल एरपोर्ट 34 किलोमीटर दूर है सेक्टर 82 के 7 किलोमीटर के रेडियस में 10 स्कूल्स हैं महरशी उनिवरस्टी 2 किलोमीटर जेपी इंस्टिटूट आफ इंफरमेशन टेक्नलोजी 6 किलोमीटर और एमिटी उनिवरस्टी 8 किलोमीटर की दूरी पर है लोकालिटी के 10 किलोमीटर के रेडियस में 3 अच्छे हॉस्पिटल्स भी है सेक्टर 82 के राइट अपोजिट पड़ता है सेक्टर 110 जो रोड के इस पार है ऐसे में यहां के रेजिदेंस जो हैं अपनी शॉपिंग नीज के लिए सेक्टर 110 की मार्किट का रुप करते हैं इसके अलावा ATS1 हैमलेट मार्किट भी यहां से ज्यादा दूर नहीं है सेक्टर 82 और 86 रेजिदेंचल हैं बाकी सभी इंडस्टर सेक्टर हैं ऐसे में यह क्लस्टर कई इंडस्ट्री से घिरा हुआ है साथी सेक्टर 127, 126, 135 और 142 के इंप्लॉइमेंट हब्स यहां से 8 किलोमीटर दूर हैं यहां आपको यह बता दें कि इंफोसिस लिमिटेड सेक्टर 85 में नया कमर्शल प्रोजेक्ट डवलप कर रहा है सेक्टर 82 के रियल एस्टेट मार्केट की बात करें तो माजिक ब्रिक्स डेटा के मुताबिक यहां पर 82% मल्टी स्टोरी हैं और पॉपुलर रूम कॉन्फिगरेशन है 3BHK सेक्टर 81 से 90 में प्रोपर्टी से जुड़ी लेटिस्ट और ज्यादा जानकारी के लिए आप माजिक ब्रिक्स की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं इसका लिंक हमने स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन दोनों में दिया हुआ है इस एरिया के अपने कुछ कंसर्न्स हैं जैसे यहाँ पर ओपन और चोक्ट ड्रेन्स एक मेजर कंसर्न है सेक्टर 81 के पास कॉंटली इरिगेशन ड्रेन पर बने पुल काफी खसता हाल हैं जिसके चलते कई लोग और बच्चे अपनी जान भी गवा चुके हैं यहाँ के लोग लंबे वक्त से इन दो ब्रिजिस को ठीक कराने की मांग कर रहे हैं साथ ही यहाँ पर सेक्योरिटी भी एक इशू है रेजिडेंस कई बार चेंज नाचिंग और गाड़ी चोरी की कंप्लेंस लिखवा चुके हैं अगर आप इस एरिया में इंट्रेस करने की सोच रहे हैं तो आप MBTV को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना पूले क्योंकि हमें हाल ही में सेक्टर 71 से 80 तक का रिव्यू किया है और जल्द ही हम सेक्टर 91 से लेकर 100 तक का भी रिव्यू करेंगे तो आप हमारे लोकालिटी रिव्यू के रिपोर्ट जरूर देखें और इन्हें बार-बार चेक करते रहें तब तक के लिए मुझे और मेरे कैमरा परसन मनीश को दीज़े इजास्त तमस्कार